Hello guys, this is Vijay Kumar Rathod. आज हम जानेंगे ऑफिस के अंदर जो हमारी वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट की जो भी फाइल्स हैं उसको PDF में कैसे कन्वर्ट करें। तो ये जो SOFTWARE है वो बेसिकली Microsoft Office 2007 के लिए यूज़ किया जाता है। तो उसके अंदर हम ये SOFTWARE इंस्टॉल करने के बाद ऑप्शन आ जाएगा PDF में आपकी फ़ाइल को सेव करने के लिए। तो ये जो पर्टिकुलर SOFTWARE है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से डाउनलोड कर सकते हैं। अभी इसका इंस्टॉलेशन प्रोसेस देखते हैं। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है। सेव एज PDF पे डबल क्लिक करेंगे, ये आपको परमिशन मांग रहा है, यस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर उसकी टर्म्स कंडीशंस को एक्सेप्ट करके कंटिन्यू करना है और इसकी इंस्टॉलेशन प्रोसेस आप देख सकते हैं विद इन मिनट्स ये इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो गया। यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है the installation is completed, okay करेंगे। अभी मैं वर्ड ओपन कर रहा हूँ। वर्ड ओपन करने के लिए मैं शॉर्टकट की यूज़ करूँगा। आप कोई भी वर्जन यूज़ कर रहे हैं उसके लिए सेम शॉर्टकट की का यूज़ कर सकते हैं। कीबोर्ड के अंदर विंडो की प्लस आर प्रेस करना है। तो यहाँ पर ऑलरेडी आप देख रहे हैं नोटपैड लिखा हुआ है, उसकी जगह मैं लिखूँगा विन वर्ड, तो ये वर्ड के लिए यूज़ हो रहा है। सपोज़ मैं लिखूँगा this is for testing of new file in PDF format. ठीक है, PDF को मैं कैपिटल कर देता हूँ, फुल पॉइंट। तो सपोज़ ये मैंने फाइल को अभी सेव करना है, मैं डेस्कटॉप पे ही सेव करूँगा। फॉर एग्जांपल मैं नाम दे रहा हूँ टेस्ट वन मेरी फाइल का। फाइल में जाके सेव एज ऑप्शन आ जाएगा। सेव एज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो लिस्ट आ रहा है उसमें से भी आप PDF सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं उसका डेस्टिनेशन डेस्कटॉप पे ही सेव करूँगा। ये सेव हो गया। आप देख सकते हैं जो पर्टिकुलर फाइल है वो PDF के अंदर आ गई। जनरली हम PDF को एक्सेस करने के लिए अडोब एक्रोबेट रीडर का यूज़ कर रहे हैं। सपोज़ जो पर्टिकुलर कंटेंट है उसको फिर से आपको सेव करना है। सपोज़ मैंने कुछ और ऐड किया, यहाँ पर जो फाइल मेनू है उस, उस पर क्लिक करेंगे, सेव एज पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर ऑप्शन आ गया PDF और XPS। तो यहाँ पर हम PDF सिलेक्ट कर रहे हैं। मैं पर्टिकुलर फाइल को फिर से पब्लिश कर रहा हूँ। यहाँ पर ये रिप्लेस करने के लिए बोल रहा है, यस करेंगे तो ये फाइल आप PDF में देख सकते हैं। तो इस तरह से हम जो भी पर्टिकुलर वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट की जो भी फाइल है अभी हम एक्सेस करेंगे एक्सेल। मैंने सेम प्रोसेस की, विंडो की प्लस are, यहाँ पर एक्सेल लिखा और एंटर कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सेल जनरेट हो गया। मैं फाइल को सेव एज करूँगा डायरेक्ट PDF में। फॉर एग्जांपल मैं बुक वन को सेव कर रहा हूँ PDF के तौर पर, पब्लिश कर रहे हैं।
तो यहाँ पर पब्लिश करने के लिए उसको कोई डेटा नहीं मिला। मैं यहाँ पर एक लाइन लिख देता हूँ, this is for testing. ठीक है, अभी हम सेव करेंगे, सेव एज PDF, डेस्कटॉप पे फिर से सेव करेंगे। तो आप देख सकते हैं जो एक्सेल की फ़ाइल है वो एज it is यहाँ पर आ गई। मैं कोई बॉक्स वगैरह एक्सेस कर लेता हूँ तो आपको अच्छे से मालूम हो जाएगा। डेस्कटॉप पे सेव करेंगे, बुक वन, सेव एज, और यहाँ पर PDF सिलेक्ट करेंगे लिस्ट में से, सेव करेंगे। रिप्लेस करने के लिए बोल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि जो भी मैंने बार्स वगैरह जनरेट किया था, रो कॉलम आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर जो भी कंटेंट आप फिल करेंगे उसके हिसाब से वो सेव हो जाएगा। कोई भी क्वेरी है इसके regarding please do comment in the comment section. आपकी जो भी क्वेरीज है उसको सॉर्ट आउट किया जाएगा। Please like and share. Thank you.